आज हम जानेंगे फर्नीचर पॉलिश के बारे में। आपने YouTube पर बहुत सारी वीडियो देखी होगी जिस पर ये लिखा रहता है कि टाइप ऑफ पॉलिश, मतलब कितने प्रकार से पॉलिश कर सकते हो, उसमें कौन-कौन से मटेरियल लगते हैं, और वो लोग अलग-अलग तरीका बताते हैं। तो ठीक है, सबका अपना-अपना तरीका, अपना-अपना नज़रिया है, लेकिन इस video को देखने के बाद आपको शायद और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत ही ना हो। मैं इस तरीके से आपको समझाऊंगा और बताने की कोशिश करूंगा जितना मैंने सीखा है, पॉलिश के बारे में जाना है। आज हम वही आपसे बताना चाहते हैं कि पॉलिश की शुरुआत कैसे करेंगे और पॉलिश का मीनिंग क्या है, पॉलिश का मतलब क्या आता है। करने वाले हैं wood polish, यानी कि लकड़ी की पॉलिश। पॉलिश का अर्थ ये होता है, जब कारपेंटर इसको बना के देता है तब देखिए थोड़ी बहुत कमी इसमें रहती है, उनके औजारों के निशान हो सकते हैं इसमें, खुरदुरापन भी रह सकता है। तब आप इसको सैंडिंग करते हो, सैंडिंग करके इसको रगड़ रगड़ के वहीं से ही इसकी पॉलिशिंग शुरू हो जाती है। उसी को कहते हैं पॉलिशिंग करना, मतलब उसको अपने अनुरूप ढालना, उसी प्रोसेस को, उसी प्रक्रिया को कहते हैं पॉलिश करना, लकड़ी को रगड़ना। अच्छा, इसको रगड़ेंगे कैसे, ये वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है, आप उसको देख सकते हो कि वुड की सैंडिंग किस तरीके से करनी है, इसलिए उतना डिटेल में नहीं बताऊंगा मैं। अब आपने मान लीजिए अच्छे से सैंडिंग कर ली इसको, अब इसमें चिकनाई कैसे लाएंगे? जैसे कि आपने लाखदाना लगा दिया, इसमें रिपेयर कर दी, सब कुछ कर दिया आपने, इसको चिकना करना है इस वुड को और चमकदार बनाना है, तो इसमें आप कौन-कौन से केमिकल यूज़ कर सकते हो, वो अब मुद्दे पे आते हैं हम, ठीक है ना। ये तो आपने जान लिया कि पॉलिश का अर्थ क्या है। शुरू से शुरुआत हो जाती है पॉलिशिंग की, जब घिसाई से लेकर अंत तक, चमक लाने तक, वो पूरा प्रोसेस जो है, उसकी जो प्रक्रिया है वो wood polish ही बोला जाएगा, पूरी की पूरी प्रक्रिया को। अब इसको हम हटाते हैं, ठीक है ना, साइड में। सबसे ज़्यादा होने वाला जो पॉलिश है वो है Lacquer polish. देखो, सबसे पहले आप सैंडिंग करेंगे। सैंडिंग कैसे करेंगे वीडियो देख लेना। सैंडिंग हो जाए उसके बाद आप लाखदाना से ऐसे वुड की पॉलिश कर लेंगे। ये तो टीक प्लाई है, ये टीक वुड है। जब आप इस तरीके से पॉलिश कर लें उसके बाद आपको इसमें चिकनापन लाना है, यानी स्मूथ करना है, तो आप बैमले का सीलर लगाएंगे। पॉलिश हो जाने के बाद लाखदाना से, उसके बाद सीलर लगाने के बाद इसको शाइन करने के लिए टीटी क्लियर लगाएंगे, यानी कि Lacquer लगाएंगे। देखिए, और इसमें आप यूज़ करेंगे इसको पतला करने के लिए बैमले का थिनर। और ये देखिए, ये हाफ लीटर का होता है, यानी कि 500 एम एल।
ये आपको 140 या 150 रुपये में मिल जाएगा, यानी कि एक लीटर लेंगे आपको 300 रुपये लीटर शायद मिल जाएगा। ये सबसे ज़्यादा होने वाला पॉलिश है। कई बारी क्या क्या होता है, लोग सीलर होने के बाद Lacquer के बदले टचवुड भी लगा देते हैं। ये ज़्यादा शाइन करता है, लेकिन कुछ समय के बाद, जैसे तीन चार महीने के बाद, इसकी शाइनिंग डल हो जाती है और इसमें तारपिन ऑयल पड़ता है। ये देखिए, ये वाला तारपिन ऑयल इसमें मिलाया जाता है। इसको कर देने से क्या होता है, अगर आपने एक बार सीलर लग जाने के बाद, जैसे कि आपने Lacquer polish करी, लेकिन Lacquer के नाम पे मजाक कर देते हैं कोई कोई, आप बैमले का सीलर लगा देते हैं, उसके बाद चुपके से इसकी सैंडिंग कर देते हैं। सैंडिंग करने के बाद जिस मालिक को पता नहीं रहता तो वहाँ पर कुछ कॉन्ट्रैक्टर लोग या जो काम लेते हैं वहाँ बदमाशी करते हैं। तो क्या करते हैं, जैसे बर्जर का आपका बूट कीपर हो गया, एशियन का टच बूट, नेरोलैक का बंडर बूट, ये सब में तारपिन ऑयल मिला के उसमें लगा देते हैं, तो बिल्कुल शीशे जैसा चमक जाता है। दो तीन महीने के लिए ऐसा लगता है जैसे PU कर दिया हो, लेकिन कुछ समय के बाद वो उसकी चमक फीकी होने लगती है और ब्लैक ब्लैक सा दिखाई देता है, मतलब पॉलिश अच्छा नहीं दिखाई देता है। इसीलिए ये तो कभी ना करें, ये तब करें जब आप एनामेल पेंट यानी कि कोई ऑयल बेस्ड पेंट कर रहे हो, उसको और ज़्यादा शाइन करने के लिए तब करें, ठीक है। ये मेरी सलाह रहेगी। बहुत सारे YouTube में आपको वो लोग बोल देते हैं कि इससे भी पॉलिश हो सकती है, इससे सिर्फ चमकाया जाता है, पॉलिश हो नहीं सकती है, समझ गए। करने के लिए तो हम कुछ भी कर सकते हैं, लाख दाना को लगा लगा के, लगा लगा के, रगड़ रगड़ के, फिर लगा के, फिर रगड़ के, सिर्फ लाख दाना से ही पॉलिश कर सकते हैं। बताओ, उसमें भी दस बीस साल कुछ नहीं होगा। करने के लिए तो कुछ भी कर सकते, इसको भी दस बार ही मार सकते हैं। एक बार लगाया, फिर सूखने देंगे, फिर दूसरे दिन और एक बार लगाया टचवुड को, ऐसे कर करके दस बार हम कर दें टचवुड, वो उससे भी पॉलिश हो जाएगा। लेकिन मजाक करना अलग बात है, काम करना अलग बात है। इसीलिए अगर आप Lacquer polish कर रहे हो तो Lacquer ही लगाएं, बैमले का सीलर लगाएं, उसके बाद Lacquer लगाएं, और बैमले का ही इसमें थिनर यूज़ करें। ये तो हो गया जो सबसे ज़्यादा पॉलिश होता है, इसके लिए इसीलिए मैं पहले नंबर पर इसको रखूँगा। अब मैं इसको हटा देता हूँ। आप समझ गए ना कि सस्ती और अच्छी पॉलिश और हाथ से, हाथ से करने वाला, इसको आसानी से आप हाथ से कर सकोगे, इसमें हार्डनर नहीं मिलाया जाता, कुछ नहीं, और बहुत ही इजी सिंपल तरीका है पॉलिश करने का, ठीक है ना। ये Lacquer polish बोला जाता है इसको। और देखिए ये तो बैमले कंपनी का है, बहुत ट्रस्टेड कंपनी है, इसको हमने कई सालों से कर रहे हैं और बहुत बढ़िया हाथ से करने के लिए। ये दूसरी कंपनी भी बनाती है जो सैंडिंग सीलर वगैरह और ये जो Lacquer है ये दूसरी कंपनियां भी बनाती है, वो भी अच्छी है। आप चाहो तो दूसरे, आपके यहाँ बैमले नहीं है तो आप उनका भी खरीद सकते हो। अब हम दूसरे नंबर पर लाते हैं melamine, इसको हटा लेते हैं पहले।
Melamine के बारे में बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ, मैं बोलना आपसे भूल गया था। जो Lacquer polish होती है ना, वो कभी भी exterior में, मतलब बाहर के एरिया में बिल्कुल भी ना करें गलती से भी, क्योंकि धूप, गर्मी, बारिश में जो आपका Lacquer polish है वो टिकता नहीं है। जहाँ छाँव हो वहाँ कर सकते हो, पाँच दस साल भी कुछ नहीं होता। बहुत सारे लोग होते हैं ना जो आपको बहका देते हैं कि दो तीन साल में Lacquer polish ख़राब हो जाती है। हम दावे के साथ, गारंटी के साथ कहते हैं, अगर अच्छे से पॉलिश करें, माल को अच्छे से लगाए भर के, और जो इसको करा जाता है ना जिस तरीके से, उस तरीके से कर देना, जितने साल तक आपका melamine PU चलता है ना, मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि वो उतने ही साल तक ये Lacquer polish भी चलती है। ये मेरा दावा है, क्योंकि हमने किया है और आज तक भी उनके घर में Lacquer की वही मीठी मीठी शाइनिंग आज भी बरकरार है। लेकिन बाहर कभी ना करें, वो बिल्कुल बेकार हो जाएगी, ठीक है ना, इतना ही बोला। अब हम आते हैं melamine के ऊपर। देखो, melamine भी कभी बाहर ना करें, ये बाहर के लिए बिल्कुल नहीं होता है। बाहर अगर बहुत ज़रूरी हो तो आप ऐसी जगह कर सकते हैं जहाँ पर धूप ना आती हो, छाँव हो, वहाँ मैं यहाँ तक तो आपको बोल सकता हूँ कि जहाँ बाहर तो हो लेकिन छाँव हो, वहाँ आप करोगे तब भी टिक जाएगा ये। धूप ना आती हो या बारिश ना आता हो, ठीक है ना, बाहर हो लेकिन उसके नीचे कोई शेड हो, सज्जा हो, तो ये फिर भी टिक जाएगा, ठीक है ना। लेकिन जहाँ तक आप इसको ना ही करें बाहर तो अच्छा है। ये पॉलिश होने के बाद वुड को आप, ये तो मैट है, ये है सीलर, ये देखिए, ये है melamine सीलर, ध्यान रखो। और ये साढ़े तीन सौ रुपये लीटर आपको मिल जाएगा, तीन सौ से लेकर साढ़े तीन सौ रुपये लीटर। ये ये जितने भी होते हैं ना प्रोडक्ट melamine के, ये तीन सौ साढ़े तीन सौ के अंदर मिल जाते हैं। और इसके साथ देखो सौ ग्राम का हार्डनर भी आता है, नौ सौ एम एल का ये होता है और सौ एम एल का ये होता है। आपको चिकना करना है, यानी कि सीलर। अच्छा, ये हो गया ग्लोसी, melamine glossy. देखो इसमें जी एल लिखा हुआ है, एस वाई, melamine glossy. तो जो ग्लोसी है वो डब्बे पे लिखा भी रहना चाहिए। खाली जो गत्ता होता है ना, ये देखो इसका जो गत्ता होता है, गत्ते के ऊपर भी लिखा हुआ देख लें, और अंदर होता है बस इसके अंदर देख लेता है, अंदर नहीं देखता, वो किसी का किस में लगा देता, फिर बाद में कहता अरे ये क्या हो गया। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, अच्छे से देख लें कि किस पे क्या लिखा है, क्योंकि कई बार ऐसी गलती हो चुकी है कि कुछ भी लगा देते हैं लोग। तो ये हो गया ग्लोसी, और इसका मैट भी आता है, ये देखिए melamine Matt, जो मैट होता है एम ए डबल टी लिखा रहता है उस पर। और इसमें exterior आपको नहीं मिलता है क्योंकि ऑप्शन ही नहीं है बाहर करने का, तो exterior मिलेगा ही नहीं। ग्लॉसी और मैट मिल जाएगा। और ये होता है सीलर, चाहे आप मैट करें या ग्लॉसी करें, लगाना आपको इसी सीलर को ही है। ये कोई exterior interior मैट और ग्लॉसी इसका कोई सीन नहीं है। सीलर एक ही आता है दोनों के लिए, चाहे आप मैट करें या ग्लॉसी करें, ठीक है। जब हम करेंगे तो, तो आप देखेंगे ही, क्योंकि ये करने के लिए ही आया है हमारे पास, कोई रिव्यू करने के लिए नहीं आया है, ठीक है ना। और इन सभी में हार्डनर मिलाया जाता है 900 सौ एम एल के साथ 100 एम एल। इसमें देखो हर बोतल के ऊपर लिखा है ना 100 एम एल नेट, इसके साथ मिलाया जाता है। आप जितना भी यूज़ करें ना उतना निकाल लें, निकाल लेने के बाद उसी मात्रा में इसमें थोड़ा हार्डनर मिला दे, हो जाएगा। अच्छा, अंत में मैं एक चीज़ और बता दूं कि देखिए, जब आप Melamine यूज़ करें तो melamine thinner ही यूज़ करें, टी वन ट्वेंटी फोर ये यूज़ करें। ये शायद एक सौ नब्बे या एक सौ अस्सी रुपये लीटर, बड़ा पैक लोगे तो ज़्यादा सस्ता मिलेगा, अगर छोटा लोगे तो शायद एक सौ नब्बे दो सौ रुपये लीटर मिलेगा, ठीक है ना। इतना ध्यान रखो हमेशा, और बाहर बिल्कुल ना करो। और ये Melamine बहुत अच्छा होता है। देखो जब हम लोग इसको करते हैं ना, ये हाथ से करने के लिए होता है। लोग कहते हैं ना इसमें इसमें बहुत फ़र्क होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर इसको भी भरपूर चढ़ा के लगाया जाए ना तो इसके बराबर का ताकत रखता है ये भी। लेकिन क्या होता है, जिसको स्प्रे से नहीं करना है, स्प्रे से एलर्जी है, उसके लिए तो वरदान है हाथ से करने के लिए, ठीक है ना। और अगर अंदर, क्योंकि ज़्यादा करने का अंतर नहीं है, पैसे का भी, लेबर रेट में भी थोड़ा बहुत अंतर है, PU का बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो अगर आप स्प्रे से करवाना चाहते हैं और अच्छी फिनिशिंग करना चाहते हैं, आठ दस साल कुछ ना हो या पंद्रह बीस साल तक, क्योंकि बहुत घरों में देखो डस्टिंग होती रहती है तो उनकी पॉलिश बहुत दिन तक चलती है, तो आप अंदर ये करा सकते हैं। क्योंकि जब आप melamine glossy करेंगे ना, बिल्कुल शीशे जैसा हो जाएगा। और बाहर बिल्कुल ना करें। मैट भी करेंगे ना तो इतना इतना मस्त मतलब शाइनिंग रहती है, मीठी मीठी सी, जैसे हमारे Lacquer में रहता है। ये Lacquer करते हैं जैसे मीठा मीठा शाइनिंग रहता है, इसके मैट में भी इतनी अच्छी फिनिशिंग आती है। जब हम करके दिखाएंगे तब तो देखिएगा। ये हो गया। अब हम तीसरे नंबर पर लाते हैं आपका PU polish. अब हमारा अगला शिकार है PU polish. पहले इसको चिकना बनाने के लिए हम क्या लगाएंगे, सीलर। देखिए ये PU exterior सीलर है। जब आप interior कोई प्रोडक्ट लाते हो ना, तो सब ये रिकमेंड कर रहे हैं interior वाले आप exterior में नहीं लगा सकते, exterior वाले interior में लगा सकते हो। तो हम क्यों खरीदें फिर, exterior ही खरीदेंगे। तो मैं भी आप लोगों को यही सलाह दूंगा कभी interior ना खरीदें, चाहे वो सीलर हो या PU glossy हो या मैट हो। हमारे पास मैट नहीं है, ग्लॉसी है, ठीक है ना। तो हम अंदर बाहर दोनों जगह यही exterior सीलर यूज़ करेंगे इसको चिकना बनाने के लिए।
ठीक है, समझ गए। इसमें 200 एम एल हार्डनर मिलता है और 800 एम एल माल है इसमें। अच्छा, इसको चमकाने के लिए देखो PU exterior ग्लोस, इसमें भी 800 एम एल है, ठीक है, और उसके साथ 200 एम एल हमें हार्डनर मिला है। अब आप समझ गए, 100 एम एल अगर आप लेते हैं तो 25 एम एल हार्डनर लेना है। उसी तरह से सीलर में मिलाएं चाहे आप PU glossy में मिलाएं। देखो इसका मैट भी आता है। और एक बात ध्यान रखो, ये exterior और interior मार्केटिंग गिमिक है। ये लोग हमेशा यही बोलेंगे कि interior वाला exterior में मत करना, वो कमज़ोर हो, बहुत बातें आपको बताएंगे। तो सीधी सी बात है, आप सीधा जाओ दुकान पे exterior खरीदो। हमें ग्लोसी चाहिए था, हम ग्लोसी लाए हैं, इसका मैट भी आता है। और interior exterior के पंगे में मत पड़ो, सीधा की सीधा बाहर वाला खरीदो, exterior वाला खरीदो और लगाओ। और एक बात का ध्यान रखो, melamine thinner इसमें नहीं चलेगा, बाकायदा इसमें जिसमें लिखा हो PU थिनर वही इस्तेमाल करें। इस चीज़ को तो हम कंपनी की बात मानेंगे हमेशा कि जिसके लिए जो चीज़ बना हो उसमें वही चीज़ मिलाएं। इसके ये देखो PU के लिए PU थिनर बना है तो आप इसमें यही मिलाएं। ये थोड़ा महंगा होता है, तीन सौ रुपये लीटर, लेकिन काम भी तो आपको अच्छा चाहिए ना। तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट अगर आप खर्च कर रहे हो PU polish में, तो इतने का तो थिनर लग जाएगा, तो क्या है, कुछ नहीं है आपका। कम से कम दस बीस साल तक शाइन देगा, शीशे के जैसे बन जाएगा, समझ रहे हो ना। आप इसको कैसे करना है वो मैं जब करूँगा तब बताऊँगा कि, कि कितना कोट कब कब मारना है, मतलब कितने प्रकार से आप पॉलिश कर सकते हो, क्या क्या मटेरियल चाहिए, वो सब मैं बताता चला जा रहा हूँ। ये हो गया तीसरे नंबर पे। ये, ये आप interior exterior में कहीं पे भी करो, ये जो exterior वाला है ना, ये आप बाहर कर दोगे, धूप गर्मी बारिश कुछ नहीं होगा। ये दरवाज़ा है, इस पे आपने ऐसा कोई डिजाइन बनाया है, अलग से लकड़ी लगाया है, तो जब इसमें पुटिंग भरेंगे ना या कोई वुड फिलर भरेंगे, तो जब दो चार साल के बाद यहीं से फटना शुरू हो जाएगा। क्योंकि मैंने देखा है शाइनिंग पूरी भरी हुई है, कांच के जैसा बना हुआ है, लेकिन जहाँ पर वो जॉइंट में जो भरते हैं ना वुड फिलर, जो अलग से मोल्डिंग वगैरह या कुछ उस्तादी करने के लिए से डिजाइन दिखाना है, तो अगर या तो आप उसमें कुछ मत भरो, स्प्रे मार मार के उसमें माल भर दो तब नहीं फटेगा। अगर आपने गलती से भी कुछ भर दिया उसके अंदर, तो फिर वो शुरू शुरू में एक दो साल में नहीं निकलेगा, दो चार साल के बाद वहीं से चटकना शुरू हो जाएगा। अब वो इतना भद्दा लगता है, ध्यान रखना। ये PU के बारे में जो हकीकत है वो मैं बोल रहा हूँ, ये हर कोई नहीं बताता है। या तो आप पूरा का पूरा फ्रेश रखो, जो दरवाज़ा खिड़की किसी में भी कुछ भी लगा रहे हो ना, तो वो पूरा हो, उसके ऊपर कोई उस्तादी करके कोई चीज़ बनाओ मत और लगाओ मत। और अब बना भी रहे हो तो उसको फिर ज़्यादा मिट्टी उट्टी मत भरो, और अगर भर भी रहे हो मिट्टी तो कोशिश करो उसको रेगमाल मार मार के पूरी तरीके से मतलब निकाल देने की मिट्टी बिल्कुल ना रहे, भविष्य में कभी चटके भी नहीं। तो क्या होगा, पंद्रह, बीस, पच्चीस साल तक ये PU polish बाहर जैसे का था वैसा ही रहेगा, समझ रहे हो ना। अब हम इसको हटा देते हैं, अब आते हैं polyester polish के ऊपर। यह है सबसे बड़ा शिकारी, ठीक है ना। देखो, अगर आपको polyester polish करना है तब आपको सबसे पहले क्या करना होगा, epoxy लगाएंगे सबसे पहले। देखो, यह है varnish base for epoxy insulator. इसके लिए भी मैंने वीडियो बना दिया, देख लेना कि उसको ये कई चीज़ों में इस्तेमाल हो सकता है। जब हम पॉलिश करेंगे तो उसमें कैसे लगाएंगे वो वीडियो देख लेना कि epoxy लगाने के क्या फ़ायदे हैं, ठीक है ना। इसलिए इसमें मैं चर्चा नहीं करूँगा। अगर आपको polyester polish करनी है तो सबसे पहले आपको epoxy लगाना होगा। ये epoxy हार्डनर है, ठीक है। ये दोनों को बराबर मिलाकर आपको वुड में लगानी है। पॉलिश हो जाए, जैसे ये पॉलिश हो गया, अब आपको polyester polish करनी है इसके ऊपर, तो आप सीधा इसमें लगाओ epoxy. लगा दिया, स्प्रे से लगाओ दो बार, एक बार सूख जाए फिर अच्छे से एक बार लगाओ। स्प्रे से कर रहे हो तो थोड़ा थिनर भी मिलाओ इसमें। हाथ से कर रहे हो तो एक बार गद्दी इधर से लेके आओ, फिर दूसरी बार गद्दी इधर से लेके जाओ। लगा दिया आपने। उसके बाद इसके अंदर हार्डनर मिलाने से पहले एक्सीलेटर मिलाना, मतलब रफ्तार बढ़ाने वाला। मेरे समझ में नहीं आ रहा है, एक्सीलरेटर लिखा है, पता नहीं क्या है इसकी मीनिंग समझ में नहीं आ रहा भाई, मेरे टंग इधर से उधर हो जा रहा है, इसलिए हिंदी में समझ लो रफ्तार बढ़ाने वाला पहले इसमें मिलाएं, ठीक है ना। और देखो ये वन के जी का है ना, इसमें बीस ग्राम है, यानी कि दो प्रतिशत मिलाया जाएगा मात्र। थोड़ा थोड़ा लो, उसमें थोड़ा थोड़ा बूंद टिपकाते रहो, वो ले लो ड्रॉप, जो ईयर ड्रॉप होता है ना, जो कान में डालने वाली दवाई वाली जो आती है, याद आपके घरों में होगा ड्रॉप, तो उसमें ऐसे ऐसे लो, बच्चों को पिलाया जाता था ना बचपन में, तो ऐसे ऐसे करके लेके उसमें डालना, ठीक है। ऐसा अंदाजे में मत डालना, ये जल्दी जल्दी ख़त्म भी हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा थोड़ा लेके करना होता है ना सैंपल में, गड़बड़ हो जाएगी, नहीं तो ये ख़त्म हो जाएगा, माल रह जाएगा। और ये होता है इसका हार्डनर, देखो ये भी बीस ग्राम है, ठीक है ना। फिर इसको सीधी सी बात है, कम से कम तो पाँच कोट लगाओगे, और ज़्यादा से ज़्यादा लगाना है पंद्रह कोट लगाओगे, मीडियम करना है तो दस कोट लगाना। मैंने तीनों बोल दिया, कम से कम पाँच कोट, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह कोट, और अगर मध्यम फिनिशिंग रखनी है तो दस कोट करना। इतना सुंदर हो जाएगा भाई, क्या बात क्या बात। वो रेजिन का जो चीज़ बना के दिखाते हैं ना YouTube पे, बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा आपका बोर्ड, मतलब हाई हायर क्वालिटी हो जाएगी, मतलब PU से भी बेहतरीन, ठीक है ना। अब इसकी शाइनिंग कैसे रहेगी वो मैं करने के बाद पता चलेगा कि ये जब मैट शाइनिंग, क्योंकि इसमें कुछ लिखा हुआ नहीं है। देखो polyester polish क्लियर लिखा है, सिर्फ क्लियर वन के जी, ना तो इसमें exterior लिखा है, ना interior लिखा है, ना तो ग्लोसी ना मैट लिखा है। तो ये करने के बाद, क्योंकि हमने अभी तक किया नहीं, झूठ बोल के फ़ायदा नहीं है, लेकिन करके देखेंगे और सैंपल भी, क्योंकि हमसे सैंपल मांगा गया है तो करेंगे तो ज़रूर। और देखो हमारा सैंपल पास हो गया तो हमारे पास कंप्रेशर मशीन भी नहीं आ जाएगी, ठीक है ना। इसीलिए हम बिल्ड स्किल स्प्रे मशीन से करके दिखाएंगे सैंपल, तो इसके बाद आ जाएगा। तो ये video यहीं तक। अब आप समझ गए ना किस प्रकार से और कितनी तरीके से आप वुड को चिकनापन ला सकते हो, शाइनिंग कर सकते हो, समझ रहे हो ना। ये video यहीं तक, ठीक है ना। और हमेशा देखो आखिरी बार और एक बार बता दे रहा हूँ, जो लोग मजाक करते हैं ना आपके साथ कि टचवुड लगा देते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखो, मैं एक बार आखिरी बार मैं बोल दे रहा हूँ, जो लोग कहते हैं टचवुड से पॉलिश हो जाती है, एकदम बकवास करते हैं। और YouTube में भी जो लोग ये सब बोलते हैं ना, उनकी बात सुनना भी मत। सीलर लगा देते हैं, उसके बाद चमकाने के लिए इसको मार देते हैं, बस। अब मजाक करने के लिए कुछ भी कर लो, लागदाना से पॉलिश करके टचवुड मार दो, अच्छा करने के लिए कुछ भी कर दो, लेकिन जो असली की पॉलिश होती है ना, अगर Lacquer polish कर रहे हो तो Lacquer लगाओ ना भाई, सीलर लगाओ उनका, Lacquer भी लगाओ वैमले का, वैमले का थिनर भी यूज़ करो। मजाक क्यों करते हो, मजाक मत करो और किसी को गुमराह मत करो, किसी को गलत सलाह मत दो। ये तब यूज़ करें जब पुट्टी बनाना हो या एनामल पेंट कर दी, उसके ऊपर थोड़ी और शाइनिंग लानी है तो उसके लिए बस। या जो बेचारा बहुत गरीब है, जिसका पैसा नहीं है, वो वुड को चमकाना चाहता है तो वो खरीद के लगा सकता है अपने आप से, ब्रश से, कपड़े से। ये है तो जो हकीकत है, सच है, वो बताओ ना। अब अब आप एक बात बताओ, इतना महंगा थिनर विनर खर्च करके सीलर वूलर लगा के अगर कोई टचवुड मार देगा, उसकी पॉलिश तो वहीं ख़त्म हो गई, वो दोबारा ये सब थिनर लगा ही नहीं सकता। और ध्यान रखना, टचवुड करने के बाद जब आप ये थिनर लगाते हो ना, किसी कोने में थोड़ा टच करके देखना थिनर, अगर टचवुड लगा होगा वहीं से बुलबुले छोड़ना शुरू कर देगा, फाड़ देगा। टचवुड के अंदर थिनर मिला के देख लेना, टचवुड को भी फाड़ देता है। इसलिए तारपीन तेल वाला है, इसे पॉलिश में यूज़ ना करें, ठीक है। अंत में मुझे यही बोलना था, ये video यहीं तक, धन्यवाद।